आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Engineer's Coach में। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो है type of plumbing traps and uses, कि कौन-कौन से ऐसे Plumbing Traps आते हैं उस, और उसके यूजेस कहाँ हैं, कहाँ पे वो यूज़ होते हैं। तो एज अ सिविल इंजीनियर आपको इन ट्रैप्स की नॉलेज होनी चाहिए। आज हम बताने वाले हैं कुछ आपको पाँच छः ऐसे ट्रैप जो कि कॉमनली यूज़ होते हैं plumbing में। तो जो सबसे पहला हमारा ट्रैप है वो है P TRAP. P TRAP कहाँ यूज़ होता है, एक चीज़ और आपको बताना चाहते हैं, ये जो ट्रैप्स हैं, अगर कोई आपसे पूछता है कि ये ट्रैप क्यों use करते हैं तो उसका आप आंसर कैसे करोगे। सबसे पहली चीज़ तो आपको बतानी है, ट्रैप क्या करता है, एक वाटर टाइट सील बना देता है। वो हम आपको इस डायग्राम में बताने वाले हैं। फॉर एग्जांपल ये P traps, P trap से स्टार्ट करते हैं। जैसे ये इसका इनलेट है, यहाँ से वाटर जाएगा, यहाँ से बाहर आउट हो जाएगा, ठीक है। ये जो बाहर की पाइप रहेगी जहाँ से ये आउट होगा, ये है इन इसका। तो जब वाटर ऐसे यहाँ से फ्लो करेगा, इधर मूव करेगा, तो क्या होता है, यहाँ पे एक ट्रैप, ये वाटर, यहाँ पे जो वाटर है आपका स्टोर हो जाता है, ठीक है। इतने दूर में ये वाटर स्टोर होने के बाद ये जो इतना एरिया है आपका, यहाँ पे बन जाती है एक वाटर की सील बन जाती है। किसकी? वाटर की सील बन जाती है, जिससे क्या होता है कि जो हमारी सीवर लाइंस होती हैं, जो ड्रेन लाइंस होती हैं, उसमें हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस होती हैं और स्मेल भी प्रोड्यूस होती है। तो वो अंदर की तरफ ये स्मेल और ये गैसेस ट्रेवल ना करें, इस वजह से यहाँ पे एक ये ऐसा स्ट्रक्चर बनाया गया जिस जहाँ पे पानी स्टोर हो जाता है और एक ट्रैप बन जाता है, एक सील बन जाता है, जिससे हार्मफुल गैसेस, स्मेल्स अंदर नहीं आती हैं बिल्डिंग के, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं कि कौन सा ट्रैप कहाँ पे use करते हैं। सबसे पहला जो मेन ट्रैप है वो है आपका P TRAP. अब ये जो P TRAP है वो आपका यूज़ होता है इंडियन वाटर क्लोसेट में, बेसिकली मैक्सिमम use किया जाता है। ये सिंक में भी use किया जाता है और ये आपका आता है पीवीसी में भी आता है, स्टील में भी आता है। जो पीवीसी का आता है वो आप use करते हो इंडियन वाटर क्लोसेट में, ठीक है। पेन ख़त्म हो गई, दूसरी लाते हैं। हाँ, अब फिर दूसरा है आपका S TRAP. अब जो S TRAP है वो भी वाटर क्लोसेट के लिए यूज़ होती है टॉयलेट्स में। बेसिकली ये ग्राउंड फ्लोर पे use किया जाता है क्योंकि वहाँ ग्राउंड फ्लोर पे ज़्यादा जगह मिल जाती है हमें ये ट्रैप सेट करने के लिए। और ये बेसिकली अगर हम लोग कमोड की बात करें तो जो वॉल हैंगिंग कमोड आता है उसमें ये ज़्यादातर यूज़ होती है S TRAP. अब ये Q TRAP भी आपकी वाटर क्लोसेट में यूज़ होती है, ये अपर फ्लोर्स के लिए ज़्यादा use की जाती है।
फिर आता है BOTTLE TRAP. अब जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि जितने ट्रैप्स हैं, ठीक है, सबके जो नाम हैं उनके स्ट्रक्चर से रिलेटेड है। जैसे ये P TRAP है तो ये ऐसे पी टाइप स्ट्रक्चर बन रहा है, देखो ये पी, ठीक है, पी बन रहा है, ये एस बन रहा है, ठीक है, ये कुछ ऐसे स्मॉल क्यू टाइप स्ट्रक्चर बन रहा है, तो ये Q TRAP हो गया। अब ये जो BOTTLE TRAP है वो क्या है, यहाँ पे मान लो ये इनलेट है इसका, ठीक है, ये देखो एक बॉटल टाइप स्ट्रक्चर बना हुआ है नीचे, ठीक है, ये आउटलेट, आउटलेट पाइप यहाँ से कनेक्ट होगी, ये पानी बाहर जाएगा, ये इन हो रहा है, ठीक, हाँ, ये बॉटल टाइप स्ट्रक्चर है। तो ये जो पानी होता है ना, बॉटल में ऐसे स्टोर होके एक वाटर टाइट सील बना देता है। ये जिससे क्या होता है कि जो स्मेल्स होती हैं, जो गैसेस होती हैं, वो अंदर ट्रैवल नहीं कर पाती हैं बिल्डिंग के, ठीक है। और इसमें क्या होता है, ये use करते हैं बेसिन्स के लिए, सिंक्स के लिए, किचन्स में। क्या होता है कि जब हम बहुत सारे ऐसे मटेरियल पार्टिकल्स होते हैं जो कि सिंक के थ्रू, बेसिन के थ्रू फ्लो करते हैं, जैसे एक, जैसे कुछ पीसेस हो गए खाने के, पार्टिकल्स हो गए, तो वो आप ये बॉटल खोल के नीचे से, ठीक है, आप उसको क्लीन कर सकते हो टाइम टू टाइम। फिर आता है आपका FLOOR TRAP और NAHANI TRAP। FLOOR TRAP या NAHANI TRAP आपका जो है वो use कर सकते हो आप वॉश बेसिन्स के लिए, किचन्स के लिए, ठीक है, जहाँ शावर एरिया है वहाँ use कर सकते हो। अब FLOOR TRAP और NAHANI TRAP लगाने एक, अ, लगाना हो तो एक बात याद रखना, ये डाउन स्लैब में कभी नहीं use करते हैं। फिर अब जो इसके बाद वाला ट्रैप है वो है आपका GULLY TRAP। GULLY TRAP कुछ सही डायग्राम तो नहीं बना है, कुछ ऐसा दिखता है, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, जो फोटो आपको दिख रही है वो है GULLY TRAP की। इसमें क्या करते हैं, ये बिल्डिंग्स के अंदर नहीं लगाते हैं, बिल्डिंग के बाहर लगाते हैं, जहाँ पे हमें कनेक्ट करनी होती है। जैसे, जैसे ये कोई बिल्डिंग है, ठीक है, ये एक चैम्बर टाइप स्ट्रक्चर होता है, जैसे बाहर चैम्बर बनाते हैं। जैसे बिल्डिंग का ड्रेन यहाँ मेन आउट हो रहा है तो यहाँ पे GULLY TRAP ऐसे फिक्स कर देते हैं। फिर जहाँ से मान लो ये मेन सीवर लाइन जा रही है, ठीक है, अब इस सीवर लाइन में यहाँ से ये कनेक्ट कर देते हैं डायरेक्ट। ये आपका GULLY TRAP है, GULLY TRAP। अब यहाँ से मेन सीवर आ रही थी बिल्डिंग की पूरी, आपकी सीवर यहाँ से गई GULLY TRAP में, फिर GULLY TRAP से डायरेक्ट कनेक्ट होगी आपकी मेन सीवर में। क्या होता है उससे, जैसे इंसेक्ट्स, फाउल जो, जो स्मेल्स होती हैं, हार्मफुल गैसेस होती हैं सीवर लाइंस की, वो अंदर नहीं आ पाती हैं, तो GULLY TRAP लगाने का ये फ़ायदा है। तो ये थे सारे ट्रैप्स। Thank you.